So hi guys, welcome back to another video. तो गाइस यार, टीचर्स डे के ओकेज़न पे मैं आज आप लोगों को सिखाने वाला हूँ Sarvepalli Radhakrishnan जी का स्केच। बहुत ही ईजी टेक्निक मैं आपको बताने वाला हूँ एंड इसको अगर आप समझ जाते हो तो आपके लिए ये ड्राइंग बनाना या फिर इस तरीके के और भी ड्राइंग्स बनाना बहुत ही आसान हो जाएंगे। तो यहाँ पे एक मस्त सा टेक्निक आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, सिंपली एक सर्कल ड्रॉ करेंगे एंड ध्यान रहे कि जो सर्कल हम ड्रॉ करेंगे उसी के आसपास का शेप साइज़ होगा हमारा फेस का। तो जितना बड़ा आपको फेस चाहिए उतना ही बड़ा आप सर्कल यहाँ पे ड्रॉ कर लेना। तो यहाँ पे कैंपास का मैं यूज़ कर रहा हूँ एंड जो मैंने विड्थ ली है, मतलब डायमीटर जो लिया है आ, इस सर्कल का, वो है टेन सेंटीमीटर। ए फोर साइज़ है मेरे पास जिसमें मैं बना रहा हूँ एंड ए फोर साइज़ पे ये बिल्कुल आइडियल सा साइज़ है। तो अगर आप ए फोर साइज़ पे इतना ही बड़ा आप बनाना चाहते हो तो आप टेन सेंटीमीटर की विड्थ ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ले लिया एंड उसके बाद सिंपली मैं यहाँ पर आ, दो परपेंडिकुलर लाइंस ड्रॉ कर दूंगा इस तरीके से सेंटर से होते हुए। ओके, यहाँ तक बहुत ही सिंपल है, आगे बहुत ही सिंपल है, आपको बिल्कुल कहीं पे भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। ओके, तो ये हमने कर लिया। उसके बाद आ, अब हम क्या करेंगे, जो रेडियस है दोनों साइड की उसको हम हाफ हाफ इस तरीके से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। एंड उसके बाद इस तरीके से हम लाइन भी बीच में ड्रॉ कर देंगे दो, ठीक है। ओके, अब यहाँ पर देखो सर्कल का जो कॉर्नर है, लोअर साइड का जो सर्कल यहाँ पे कॉर्नर है, वहाँ वहाँ पे अगेन एक और सर्कल ड्रॉ करेंगे एंड जो इसका डायमीटर होगा वो होगा पाँच सेंटीमीटर, क्योंकि बड़े वाला जो सर्कल है उसका ये हाफ होगा। तो यहाँ पर हम इस तरीके से ड्रॉ कर देंगे। ये यहाँ तक हमारा काम हो जाता है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमने क्या क्या चीज़ें डिफाइन कर ली है वो समझो पहले। जो लाइन हमने सर्कल, बड़े वाले सर्कल का जो सेंटर पे लाइन ड्रॉ किया है वो होगा आई, वहाँ पे हम आई प्लेस करेंगे। उसके बाद जो जहाँ से हमने सर्कल ड्रॉ करा छोटा वाला, जहाँ से सेंटर है उसका, उस जगह पे होगा लिप्स एंड जो सर्कल छोटी वाली जो सर्कल है उसके आसपास होगा नोज़। तो एंड जो एंडिंग हो रही है छोटे वाले सर्कल के वो होगी चिन। तो इस तरीके से हमारी सारी चीज़ें प्लेस हो गई हैं बहुत ही आसानी से। एंड इसके बाद एक और चीज़ करेंगे, आ, आई के साइज़ को डिफाइन करने के लिए हम जो लाइन हमने बनाई है उसके बीच में भी हाफ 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 डिवाइड कर देंगे इस तरीके से। ओके, अब क्या करेंगे, थोड़ी सी अब यहाँ से हमें ऑब्जर्वेशन की ज़रूरत पड़ेगी। शेप तो हमने बना दिया है एंड इसी के इर्द गिर्द हम सारी चीज़ें बनाएंगे। तो सिंपली हमें क्या करना है, जो भी मैंने यहाँ पे देखो आई का साइज़ डिफाइन करने के लिए हाफ हाफ डिवाइड किया था, अब इसके भी लगभग आसपास हाफ हाफ पे हम इस तरीके से लाइन ड्रॉ करेंगे एंड आगे सारी चीज़ें हम ऑब्जर्व करेंगे। एंड इसमें क्या होगा कि जो आपका शेप है फेस का वो ऑलरेडी बन चुका है, तो अब बिगड़ने की बिल्कुल चांसेस नहीं है। एंड बहुत ही आसानी से आप आगे चीज़ों को ऑब्जर्व करके ये बना सकते हो। तो इस तरीके से मैंने पहले अंदर के फीचर्स के पहले मैं आ, जो स्ट्रक्चर है वो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ। एंड यहाँ पे देखो स्ट्रक्चर बनने के बाद वो चीज़ बहुत ही आ, सही लग रही है। एंड जो फेस का स्ट्रक्चर है वो बहुत एक्यूरेट है, ठीक है। उसके बाद जो हमने गाइडलाइंस बनाई हैं, सर्कल वगैरह बनाए हैं, लाइंस बनाए हैं, जिसकी अभी हमें आगे ज़रूरत नहीं है, तो उसको हम इरेज कर देंगे। ओके, उसके बाद थोड़ी बहुत मैं शेडिंग कर रहा हूँ, डेप्थ ऐड कर रहा हूँ इसमें, ताकि उससे जो ड्राइंग है, जो भी आपकी स्केच है, जो भी आउटलाइन है, वो थोड़ा उसमें डेप्थ आ जाती है एंड वो सही दिखता है। अगर आप थोड़ी बहुत भी डेप्थ ऐड नहीं करते हो, सिर्फ लाइंस बनाते हो, तो वो बिल्कुल फ्लैट होता है। तो जब भी मैं आउटलाइन बनाता हूँ थोड़ी बहुत डेप्थ ऐड करना मुझे पसंद है, जहाँ पे मुझे क्लियर दिख रहा है कि यहाँ पे डेप्थ है, यहाँ पे डार्कनेस है, तो वो हमें बेहतर रिजल्ट देती है ड्राइंग में। ओके, यहाँ पर देखो जो सर्कल है उसके एंड से हमारा आ, ये इस तरीके से लिप्स बनेगा। तो लिप्स की पोजीशनिंग अभी हमने कर दिया एंड अभी फीचर्स हम नहीं बना रहे हैं उतना, अभी जस्ट रफ के लिए मैंने बना दिया है। अभी आई से स्टार्ट करूँगा, आई नोज़ बनाएंगे, उसके बाद लिप्स बनाएंगे। तो यहाँ पे आई का साइज़ हमने डिफाइन कर दिया था एंड आई का जो शेप है वो ऑब्वियसली आपको रेफरेंस में देखना पड़ेगा, ऑब्जर्व करना पड़ेगा, तो इसके लिए थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। अदरवाइज़ शेप आपका कम्प्लीटली बन जाता है पंद्रह मिनट में। आप इतना काम कर सकते हो पंद्रह से बीस मिनट में। आप बहुत आसानी से, मैं बता रहा हूँ, आधे घंटे में एक अच्छा आउटलाइन, अच्छा स्केच बना सकते हो। इस तरीके से इनका जो चश्मा है वो हमने बना दिया एंड नोज़ हम देख लेंगे कि किस तरीके का है एंड नोज़ का पोजीशनिंग आप देख लो कि कहाँ पे होता है। वो जो सर्कल है, सर्कल जहाँ से वो आ, सर्कल के थोड़ा नीचे आपको नोज़ लेकर आना है। ओके, उसके बाद बाकी चीज़ें हम ड्रॉ कर देंगे, बहुत ही आसान है। इसके बाद थोड़े बहुत अगर ऑब्जर्वेशन आपकी अच्छी है तो आपको यहाँ पे बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। एंड धीरे धीरे जो गाइडलाइंस की ज़रूरत नहीं है, जो लाइंस हमने बनाई हैं उसको हम धीरे धीरे इरेज कर देंगे एंड हमारा जो रिज़ल्ट है वो इस तरीके का आ जाएगा। बहुत आसान ट्रिक है ये, आप किसी भी फ्रंट फेस को इस टेक्निक से आप बना सकते हो। ट्राई कर लो अलग अलग फेसेस को बनाना। हो सकता है कि स्टार्टिंग में उतना परफेक्ट नहीं बने, बट धीरे धीरे आप इस टेक्निक से बहुत ही अच्छी ड्राइंग्स कर सकते हो। यहाँ पे देखो जो आउटलाइन है वो अच्छा खासा हुआ है एंड फ्रैंकली स्पीकिंग जब मैं uh, इस चीज़ को अगर मैं लुमिस मेथड से बनाऊँ या फिर फ्री हैंड बनाऊँ या फिर ग्रिड मेथड से बनाऊँ तो उसमें कहीं ज़्यादा टाइम लगता है एंड बहुत ज़्यादा फार्मूलेज भी लगाने पड़ते हैं। यहाँ पर इतना ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके के कभी-कभी आप टेक्निक यूज़ कर सकते हो जब आपको किसी चीज़ को जल्दी बनाना है या फिर नए टेक्निक से बनाना है। जब आप नए टेक्निक को यूज़ करते हो तो आपको थोड़ा मज़ा आता है वो चीज़ यूज़ करने में। तो कभी-कभी इस तरीके के टेक्निक्स आप यूज़ कर सकते हो और ऐसे ही टेक्निक को आ, सीखने के लिए आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। और जो हमारा दूसरा चैनल है जिस पे मैं आ, वहाँ पे टेक्निक्स और भी ज़्यादा वहाँ पे शेयर करता हूँ, बट वो थोड़ा फास्ट होता है, वहाँ पे ऐसे ट्यूटोरियल नहीं बताता हूँ। तो अगर आप उसको फ़न के लिए देखना चाहते हो या फिर ऐसा सीखना चाहते हो उससे भी, तो वो चैनल पे जाके सब्सक्राइब कर सकते हो। वहाँ पे डेली वीडियोस आते हैं अलग अलग इसी तरीके के टेक्निक के। तो बस गाइस आज की video में इतना ही, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए बाय बाय।